आयुर्वेद की पहचान है ऐसी, गुण से भरे गुणवान की जैसी। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रीति पवार। आप देख रहे हैं सेहत से जुड़ा आप सभी का पसंदीदा कार्यक्रम स्वस्थ विचार। दर्शकों, आप जानते हैं स्वस्थ विचार कार्यक्रम एकमात्र ऐसा कार्यक्रम है जहां आपको बताया जाता है कि कैसे आप आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति को अपनाकर बिना किसी ऑपरेशन के, बिना किसी चीरफाड़ के खुद को स्वस्थ रख सकते हैं, निरोगी काया दे सकते हैं। और आप जानते हैं ये सारा ज्ञान हमारे साथ साझा करते हैं असाध्य रोग निवारक गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। तो चलिए बिना समय को ज़ाया करें सबसे पहले करेंगे गुरु जी का स्वागत। गुरु जी आपका बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार। ना कोई किसी भी असाध्य रोग से पीड़ित है, किसी लंबी बीमारी का शिकार है, बहुत जगह से आप इलाज करा चुके हैं लेकिन आपको सही इलाज नहीं मिल रहा, तो आप निराश ना हो, आप स्वस्थ विचार आश्रम आए, क्योंकि स्वस्थ विचार आश्रम में हर एक रोग का इलाज संभव है। लेकिन पहले आपको यहाँ पर आना होगा, नाड़ी परीक्षण कराना होगा। नाड़ी परीक्षण के बाद जब आपको आयुर्वेदिक दवाइयाँ दी जाएंगी, नियम और परहेज के साथ आप उनका सेवन करें और हमेशा के लिए अपने रोग से छुटकारा पाए। इसके साथ साथ अगर आप घर बैठे अपने और अपनों का इलाज करना चाहते हैं तो आप गुरुजी की पुस्तकें मंगवाएं। पुस्तकें स्वस्थ विचार, इसमें वो सभी नुस्खे होते हैं जो गुरुजी यहाँ कार्यक्रम के दौरान बताते हैं। उन पुस्तकों को मंगाने के लिए आपको सिर्फ इतना सा करना है, जो नंबर आपकी स्क्रीन पर दिया जा रहा है इस पर आपको संपर्क करना है। इनके माध्यम से आप घर बैठे अपनी पुस्तकें प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ दर्शकों, ये लाइव कार्यक्रम है, आप इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण हमारे यूट्यूब चैनल संस्कृति टीवी पर भी देख सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आयुर्वेद के साथ जुड़ सके, आयुर्वेद का फ़ायदा उठा सके। अब हम कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और गुरुजी से जानते हैं एक और नए विषय पर, और वो है जला भुना अनाज जो है वो कमर भी तोड़ सकता है। कैसे, ये गुरुजी से जानते हैं। गुरुजी, अब मैं आपसे जानना चाहूंगी, कहा जाता है कि जो जला भुना अनाज होता है वो कमर भी तोड़ सकता है, इस बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए बेटा, जले भुने अनाज से मतलब है कि यदि आप तल के कुछ चीज़ें खाते हैं,
जी,
जैसे पकौड़े खा रहे हैं, परांठा खा रहे हैं, पूरी खा रहे हैं, तो हर एक की पाचन शक्ति एक समान तो है नहीं।
जी बिल्कुल।
जिसकी पाचन शक्ति मजबूत है वो तो उसको पचा लेगा, जिसकी पाचन शक्ति कमज़ोर है उसको नहीं पचता। फिर पेट में जाके जैसे कांकरों पे नंगे पांव चलते कांकर चुभते, ऐसे पेट में जाके सुड्डे बनते हैं और आंतों में भयंकर दर्द होता है।
जी।
तो आज इससे मेरा परिचय ये है।
कि हफ़्ते में एक बार यदि आपने कोई तल के चीज़ खा ली तो तो नुकसान इतना नहीं करती। परंतु दो या तीन बार जब आप लगातार चीज़ खाते हैं तो आपकी पाचन शक्ति पे ऐसे अटैक करती है जैसे कांकरों के ऊपर नंगे पाँव चल के चुभन पैदा होती है, पाँव के तलवे दुखते हैं, ऐसे लीवर काम करता नहीं, खाया पिया पेट में जाके सड़ के आंतों के अंदर ऐसे जमता है जैसे पानी में पत्थर बैठता है। फिर आपको कई रोगों को निमंत्रण मिल जाता है। आज बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि सौ में से नब्बे परसेंट का पेट साफ होता ही नहीं है। सुबह या तो चाय पिएंगे या पानी पिएंगे और फिर भी टहलते रहेंगे, तब जाके पेट साफ होगा, भी बड़ा जोर लगा के। और जो बवासीर है, संग्रहणीय है, भगंदर है, ये सब इसी खान पान की देन है। यदि आदमी ने सुखी रहना, सुखी जीवन बिताना है तो तला हुआ भुना हुआ कम से कम खाएं, हफ्ते में एक या दो बार। और नॉर्मल खाना यदि आप खाते हैं, जिस अनाज को खाना उसका छिलका नहीं उतार के फेंकना, छिलके के साथ अनाज लेना। जो सब्जी लेनी है वो भी नरम छिलके के साथ लेनी। और जो भी आपने दालें लेनी वो भी छिलके वाली लेनी, धुली हुई नहीं लेनी। और इन दालों को, सब्जियों को यदि आप मिट्टी के बर्तन में बनाते तब तो सोने पे सुहागा, नहीं तो कलईदार आपका पीतल का बर्तन या तांबे का बर्तन हो, परंतु सिल्वर के बर्तन में ना तो चीज़ रख के खानी है ना पकानी है। या फिर स्टील के बर्तन में आप चीज़ पका सकते हैं, परंतु कुकर में चीज़ नहीं पकानी। तो आपको रोगों से सैकड़ों मील दूर रहना पड़े। परंतु जब कुकर में पका के खाएंगे या सिल्वर के बर्तन में रख के पकाएंगे खाएंगे तो आपको रोगों से जूझना पड़ेगा ही।
जी।
आज मुझे इस बात की खुशी है कि जिन्होंने स्वस्थ विचार के नियम अपना लिए, जो महीने में हर रोज़ डॉक्टरों के पास जाके एड़ियाँ रगड़ते रहते थे कि आज मेरे पेट में दर्द है, आज मेरे सिर में दर्द है, मेरी टांग में दर्द है, आज ये सब बिल्कुल रोग मुक्त हो चुके हैं। बल्कि उनके डॉक्टरों के कई बार फ़ोन आते हैं कि आपने हमारे ग्राहकों को जो है हमारे से दूर कर दिया। तो मैं उनसे प्रार्थना करता हूँ कि मैं दूर करने वाला कौन हूँ? मेरे पास जो दवाइयाँ रोग को काटने की, किसी रोग को दबाने की नहीं है। और आपने दवाइयाँ रखी हैं रोग को दबाने की, रोग कटा नहीं तो रोगी तो अपने आराम के लिए कहीं ना कहीं भागेगा। मेरे पास जो आएगा नारी पृष्ठ में जो मुझे रोग मिलता है, मैं उसकी दवाई दे देता हूँ। मेरी दवाइयों में किसी किस्म का केमिकल नहीं, मैं किसी की बनी हुई दवाइयाँ नहीं बेचता। मुझे दस हज़ार जड़ी बूटियों की पहचान है जिनसे मैं उपचार करता हूँ। और मेरी अपनी दवाइयों की फार्मेसी है बनाने की। ये दवाइयाँ मेरी रजिस्टर्ड है, पेटेंट है और मैं गारंटी से इलाज करता हूँ, मैं किसी से धोखा नहीं करता। और मेरे पास यदि पचास मरीज़ आते हैं तो पचास में इसमें तीस को दवाई देता हूँ, बीस को तो कहता हूँ जाओ घर में ये काम करो, आपका रोग ख़त्म। जिसका छोटा मोटा रोग है उसको मैं दवाई नहीं देता, परंतु जिसका रोग बिगड़ चुका है उसको दवाई देता हूँ और जिस दिन रोगी मेरे आश्रम में आता है उसी दिन दस से पंद्रह परसेंट आराम भी मिल जाता है। फिर पंद्रह दिन की दवाई दी जाती है, पंद्रह दिन की दवाई से रोगी को पचास से साठ परसेंट आराम मिलता है, महीने में रोग समाप्त होता है, दवाइयाँ बंद हो जाती है। मेरे आश्रम की दवाई सारी उम्र नहीं खानी पड़ती। और ये दवाइयाँ हैं, जड़ी बूटियों की जड़ें हैं, पेड़ों की छालें हैं, पत्ते हैं, फल हैं, फूल हैं, जिनसे दवाइयाँ बनाई जाती हैं। और इन दवाइयों की विशेषता है कि पेट में जाने के दस मिनट के अंदर अपना असर दिखा देती है। परंतु नाजों में गेहूँ नाज मेरे इलाज में बहुत कम चलता है। जौ हैं, चने हैं, सोयाबीन हैं, मूंग है, मोठ है, बाजरा है, ज्वार है, ये सब चीज़ें चलती हैं। गेहूँ का नाज हर आदमी पचा नहीं सकता। ये पेट में जाके ऐसे बैठता है जैसे पानी में पत्थर बैठता है। फिर नाना प्रकार के रोग हो जाते हैं। जब औरतें तला पदार्थ ज़्यादा खाती हैं तो इनको सबसे भयंकर रोग कब्ज और लकोरिया का होता है। और जिस औरत को कब्ज और लकोरिया हो गया उसकी कमर तो हमेशा टूटती रहती है। परंतु जो उपचार मैं बता रहा हूँ, यदि आप इस उपचार को करते हैं तो आपको आखिरी सांस तक कभी किसी डॉक्टर हकीम के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
खाना कभी भी खाएँ, ताज़ा गर्म गर्म खाना खाएँ। खाना खाते समय दो गिलास गर्म पानी, लहसुन, प्याज, अदरक का रस मिला के पीते हैं तो आप समझो जहाँ आपने हज़ार रुपये का टॉनिक खाना, वहाँ दो गिलास पानी पी लिया बराबर है। क्योंकि लहसुन, प्याज, अदरक नवाए पानी में पीने से पैर के तलुए से सिर के बाल तक की हर नस नाड़ी को ऐसे खोलते हैं जैसे नदी में बाँध लगाने के बाद गेटों को खोल दिया जाए और पानी बड़ी जल्दी नीचे की तरफ़ भागता है, ऐसे पेट अच्छा साफ होता है। पेट साफ होगा, आपको रोग ही कोई नहीं।
मेरा नाम राजेश कुमार है और मैं कालका जी दिल्ली से आया हूँ। जब मैं मेडिकल सफदरजंग हॉस्पिटल गया था या दूसरे प्राइवेट तो उन्होंने मेरे को डायलिसिस के लिए एडवाइस दिया था, लेकिन मेरे को डायलिसिस नहीं कराना था। और बड़े भैया ने मुझे बताया कि बाबा जी हैं यहाँ पे, तो मैंने कहा कि पहले मैं वहाँ जाऊँगा, उसके बाद फिर कुछ और डिसीजन होगा। उसके बाद ये मेरा चौथा राउंड है नब्ज़ दिखाने का। और फर्स्ट डे से अगर आप विश्वास करें तो 15 टू 20 परसेंट मेरे को एक्यूप्रेशर से इन्होंने मेरे को आ, चलने लायक बनाया। पहले मैं दस कदम नहीं चल पाता था क्योंकि ब्रीदिंग नहीं आती थी मेरे को। अभी क्या है कि मैं कम से कम सौ मीटर चल लेता हूँ और ब्रीदिंग में ले रहा हूँ। और मुझे पूरा विश्वास है कि अगर मैं कोऑपरेट करूँगा बाबा जी के इलाज के साथ, क्योंकि इनके साथ साथ मुझे भी इनके साथ चलना है, तो मैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाऊँगा।
मेरा नाम मंजू पंवार है। मैं मध्य प्रदेश की रहने वाली हूँ, इंदौर से हूँ। और मेरे को 2015 में हार्ट का प्रॉब्लम हुआ था, सीने में दर्द हुआ था। एंजियोग्राफी एंजियोग्राफी करवाया तो उसमें 90 परसेंट ब्लॉकेज निकला। फिर डॉक्टरों ने एंजियोप्लास्टी किया। फिर उसके मेडिसिन लेने के बाद से ही मेरे बॉडी में बहुत प्रॉब्लम रहने लग गया और धीरे धीरे किडनी का प्रॉब्लम बढ़ गया और उससे मेरी बॉडी में पानी ज़्यादा बढ़ने लग गया और तो मैं धीरे धीरे सूजने लग गई। जैसे जैसे एलोपैथिक लेती गई वैसे वैसे मेरी किडनी और डैमेज हो गई। किडनी डैमेज होने लग गई, पोटेशियम बहुत बढ़ने लग गया, प्रोटीन बॉडी से बहुत निकलने लग गया और क्रिएटिन मेरा बहुत बढ़ने लग गया। तो समझ में नहीं आ रहा क्या करें। फिर ऐसे ही देखते देखते टीवी में मुझे पता चला बाबा जी का प्रोग्राम आ रहा था। मैंने प्रोग्राम देखा, बस तब से मानस बनाया, मैं यहाँ आई। फिर उसके बाद से मैं स्टार्टिंग में तो मेडिसिन लेते नहीं बने, परंतु पंद्रह दिन में ही मुझे फोर्टी फाइव परसेंट आराम हो गया था।
हालाँकि दवाई लेने में बड़ी तकलीफ़ हुई थी, परंतु परहेज भी इनके बहुत थे। परहेज भी मैंने ईमानदारी से करे तो पंद्रह दिन में फोर्टी फाइव परसेंट आराम हुआ। मेरा क्रेटिन, प्रोटीन, पोटेशियम ये सब बॉडी के सब नॉर्मल है और आई दूसरे दिन से ही मेरी बॉडी का पानी पूरा सूख गया, मेरी बॉडी पूरी नॉर्मल हो गई और आज मैं पूर्णतः स्वस्थ हूँ।
अब कॉलर जुड़ गए हैं, आइए इनसे बात करते हैं। हेलो।
हेलो हाँ जी नमस्कार मैम।
जी नमस्कार, नाम बताएँ, कहाँ से बात कर रही हैं आप?
हाँ जी सर मैं रुचि बात कर रही हूँ।
जी सवाल करें अपना, गुरुजी सुन रहे हैं आपको।
हाँ जी नमस्कार गुरु जी।
हाँ नमस्कार बेटा।
हाँ जी गुरु जी मेरी उम्र सताईस साल है मेरे सारे बाल वाइट हो गए हैं।
जी।
देखो बेटा, मैं नाड़ी वैद्य हूँ, मैं सुनी सुनाई बातों पे दवाइयाँ नहीं बेचता। मेरा नियम है बुधवार की छुट्टी रखता हूँ, गुरुवार से लेकर मंगलवार तक नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT scan, x-ray, ultrasound, ECG, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाते हैं। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाती है वो दवाइयाँ दी जाती हैं, दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यानी मुझे बाल के समान भी कहीं रोग दिखाई पड़ता है नब्ज में तो उसकी भी मैं दवाई देता हूँ। मेरा दूसरे डॉक्टरों जैसा काम नहीं है कि जो रोग आपने बताया उसी की दवाई देनी, उस अंग को सुन करना। मैं सुन नहीं करता, मैं रोग को काटता हूँ। यदि आप अपने रोग से मुक्त होना चाहती है तो आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आश्रम में आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT scan, x-ray, ultrasound, ECG, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाए। उसमें जो भी कमियां पाई जाएंगी वो दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यदि दवाइयाँ आप नियम से लेते हैं, परहेज करते हो, जिस दिन आश्रम में आते हैं उसी दिन दस से पंद्रह परसेंट आराम भी मिल जाता है।
जी बिल्कुल, तो जिन रोगों का टीवी के माध्यम से उपचार संभव होता है गुरुजी उन्हें उपचार बता ही देते हैं, लेकिन जिन रोगों का टीवी के माध्यम से उपचार संभव नहीं उन्हें सलाह दी जाती है कि वो स्वस्थ विचार आश्रम आए, अपने रोग का कारण जानें और जो आयुर्वेदिक दवाइयाँ दी जाएंगी वो नियम और परहेज के साथ आप सेवन करें। कोई जानकारी आप लेना चाहती है, नंबर आपकी स्क्रीन पर है। हाँ, इस बात का ध्यान रखिएगा, जो महिलाएं स्वस्थ विचार आश्रम आना चाहती हैं, इलाज करवाना चाहती हैं, उनके लिए विशेष नियम है कि जब वो यहाँ पर आए तो सिर्फ और सिर्फ सूट पहनकर ही यहाँ पर आए। सूट जो है वो सूट सलवार होना चाहिए और जो सलवार है वो नाड़े वाली होनी चाहिए, क्योंकि ये गुरुजी के नियमों में शामिल है। इसके अलावा भी कोई और जानकारी आप जानना चाहते हैं तो आप नंबर जो दिए जा रहे हैं उन पर संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। एक और कॉलर जुड़ गए हैं, आइए इनसे बात करते हैं। हेलो।
हाँ जी नमस्कार जी, मैं गुड़गांव से बात कर रहा हूँ जी।
जी, सवाल करें अपना, गुरुजी सुन रहे हैं आपको।
जी मेरे को दिक्कत है, मुझे साल भर से परेशानी चल रही है, नसों में प्रॉब्लम आ रही है मेरे को, डॉक्टर ऐसे बताते हैं सर्वाइकल की दिक्कत बताते हैं।
जी, नसों की समस्या है।
देखिए बेटा, नसों में प्रॉब्लम होने का एक कारण है, इसके चार पांच कारण हैं। अब मेरे लिए तो रोग ऐसे है जैसे खेत में से गाजर मूली निकालना। आप ऐसा कीजिए, बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहना। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना। दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाए। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाएगी वो दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल है, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। इस तेल के अंदर की विशेषता है कि जिस दिन आप आएंगे, यदि उस दिन आधा पौना घंटा आप मालिश करते हैं तो आपकी नसें तो उसी दिन खुल जाएंगे, आपको दर्द का नाम निशान नहीं रहेगा। परंतु ये मालिश जो है सुबह नहाने के बाद करनी है, एक घंटा मालिश होती है। शाम को सोने से पहले एक घंटा मालिश होती है। चाहे आपका अंग किसी भी किस्म के दर्द से पीड़ित है, इस तेल की मालिश करने से दर्द ऐसे समाप्त होता है जैसे जलती अग्नि में पानी डाल के अग्नि शांत होती है। तो आप अपने रोग से मुक्ति पाना चाहते हैं और डॉक्टरों के कर्जे से छूटना चाहते हैं तो आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आएँ और जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक जो भी बीमारी मिलेगी सब दवाइयाँ दी जाएंगी। यह दवाइयाँ आप नियम से लेते हैं, परहेज करते हैं तो उसी दिन मुझे कम से कम बीस परसेंट आराम चाहिए।
जी बिल्कुल, तो पहले ही दिन से आपको बीस परसेंट का आराम मिल जाएगा, लेकिन वो तभी संभव होगा जब आप स्वस्थ विचार आश्रम आएंगे। आश्रम पर आने की डिटेल आपकी स्क्रीन पर दी जा रही है। कोई शंका है, आपके मन में कोई सवाल है, हमें कॉल करें, नंबर लगातार आपकी स्क्रीन पर दी जा रही है। इसके साथ साथ अगर आप घर बैठे अपना या अपनों का इलाज करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जो गुरुजी का आशीर्वाद है वो हमेशा आपके साथ रहे, हमेशा आपके पास रहे, तो आप गुरुजी की पुस्तकें मंगवा सकते हैं। पुस्तकें स्वस्थ विचार, इसमें वो सभी नुस्खे होते हैं जो गुरुजी यहाँ कार्यक्रम के दौरान बताते हैं। और अगर दर्शकों किसी कारण से जो नुस्खा यहाँ गुरुजी ने बताया है आपको वो लिखने में आपसे मिस हो गया है तो भी आप निराश ना हो। जो हमारा YouTube channel है स्वस्थ विचार सेहत की बात पर, यहाँ पर आपको वो सभी नुस्खे मिल जाएंगे जो गुरुजी कार्यक्रम के दौरान बताते हैं। तो इन नुस्खों को दोबारा से सुनने के लिए आप हमारे YouTube channel स्वस्थ विचार सेहत की बात को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। कार्यक्रम का सीधा प्रसारण आप हमारे YouTube channel संस्कृति टीवी पर भी देख सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग आयुर्वेद के साथ जुड़ सके। अब यहाँ पर गुरुजी एक व्हाट्सएप मैसेज ले लेते हैं। ये व्हाट्सएप मैसेज हमें आया है सुमित्रा सैनी जी का, जिनकी उम्र है अभी 35 साल, राजस्थान से ये हैं और इन्होंने लिखा है कि गुरुजी मेरे चेहरे पर झाइयाँ बहुत है, पूरा चेहरा खराब हो गया है, बाहर जाने में भी अब शर्म आने लगी है, क्या करूं बताइए।
देखो बेटा, झाइयाँ आने का मुख्य कारण है आर्टिफिशियल जो क्रीमें आप लगाते हैं, पाउडर लगाते हैं, ये चमड़ी को जलाता है, ये झाइयों को समाप्त नहीं करता। अब यदि चेहरे पे इतना भद्दापन आ गया है तो टीवी के माध्यम से जो मैं आपको नुस्खा बताऊंगा उससे आपको पूरा आराम नहीं मिलेगा, <clears throat> क्योंकि नुस्खा बताने में कम से कम एक घंटे का समय लगता है, तो दो मिनट में मैं आपको कोई नुस्खा बताऊंगी तो उससे कोई लाभ होना नहीं। सबसे अच्छा है कि आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आएँ। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसती रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाए। उसमें जो भी कमी आपके शरीर के अंदर पाई जाएगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं और एक साबुन दिया जाएगा जिससे आप स्नान करेगी। ये साबुन आपकी झाइयों को ऐसे समाप्त करेगा जैसे जलती अग्नि में पतंगा नष्ट होता है।
जी बिल्कुल, तो अगर गुरुजी ने आपको जो उपचार बताया है, जो आपका मार्गदर्शन किया है, उसे अगर आप अपना लेती हैं, जल्द से जल्द अपना लेती हैं, तो आप भी बेदाग सुंदर चेहरा पा सकती हैं। लेकिन वो तभी संभव होगा जब आप स्वस्थ विचार आश्रम आएंगी। आश्रम पर आने की डिटेल आपकी स्क्रीन पर दी जा रही है। आश्रम आने से पहले इस बात का खास ख्याल रखें कि जो महिलाएं स्वस्थ विचार आश्रम आकर अपना इलाज कराना चाहती हैं वो सिर्फ और सिर्फ सूट पहनकर ही यहाँ पर आएं। कोई जानकारी आप लेना चाहती हैं, नंबर लगातार आपकी स्क्रीन पर है। कॉल करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। एक कॉलर जुड़ गए हैं, आइए इनसे बात करते हैं। हेलो।
हाँ हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताएं, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
हम संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश से बात कर रहे हैं, लालचंद
जी सवाल करें अपना, गुरुजी सुन रहे हैं आपको। जी जी, कंधे में दर्द है गुरुजी।
दाहिने कंधे में दर्द है।
देखिए, कंधे में दर्द होने का कारण एक नहीं, इसके चार पांच कारण होते हैं। अब मैं डॉक्टर तो हूँ नहीं कि मैं आपको कह दूँ जाओ कमिश्नर से फलानी दवाई खा लो। मैं नाड़ी वैद्य हूँ, और बुधवार की मैं छुट्टी रखता हूँ, गुरुवार से लेकर मंगलवार तक नाड़ी परीक्षण करता हूँ। जिस दिन आपने नाड़ी परीक्षण के लिए आना, उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुँह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना, दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाए। उसमें जो भी कमी आपके शरीर में पाई जाएगी, दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने के, दवाइयाँ पीने के, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यह दवाइयाँ आप नियम से लेते हैं, परहेज करते हैं और शाम को साढ़े तीन बजे तक रुकते हैं, तो जिस दिन आएंगे उसी दिन आपके कंधे का दर्द कम से कम पच्चीस से तीस परसेंट कम हो जाएगा। पंद्रह दिन में साठ से सत्तर परसेंट कम होगा, एक महीने में दर्द का नाम निशान नहीं रहेगा, दवाइयाँ बंद हो जाएंगी।
जी बिल्कुल, तो आपको सारी जानकारी दे दी गई है। इसके अलावा भी कोई शंका है, आपके मन में कोई सवाल है, आश्रम आने से पहले कोई जानकारी आप लेना चाहते हैं तो नंबर जो आपकी स्क्रीन पर दिया जा रहा है उन पर आप संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। इसके साथ साथ दर्शकों, ये लाइव कार्यक्रम है, अगर आप गुरुजी से सीधे सवाल करना चाहते हैं तो जो नंबर स्क्रीन पर दिया जा रहा है इस पर आप संपर्क करें। सम-, संपर्क करने के बाद जब गुरुजी आपसे आपकी समस्या पूछेंगे, आप अपने सवाल बताएंगे, यहाँ पर आपका समाधान किया जाएगा। कोई जानकारी आप लेना चाहते हैं, नंबर लगातार आपकी स्क्रीन पर दिया जा रहा है। घरेलू नुस्खे अगर आप चाहते हैं कि आशीर्वाद स्वरूप हमेशा आपके पास रहे, हमेशा आपके साथ रहे, तो आप गुरुजी की पुस्तकें मंगा सकते हैं। इसमें वो सभी नुस्खे होते हैं जो गुरुजी यहाँ कार्यक्रम के दौरान बताते हैं। कोई जानकारी आप लेना चाहते हैं, नंबर लगातार आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं। अब वक्त है कार्यक्रम को विराम देने का। गुरुजी आप यहाँ आए, लोगों की समस्याओं का समाधान किया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। दर्शकों, कोई भी जानकारी आप लेना चाहते हैं, संस्थान से जुड़ी नंबर आपकी स्क्रीन पर दिया जा रहा है। कॉल करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। इसके साथ साथ अगर आप गुरुजी की पुस्तकें मंगाना चाहते हैं तो जो नंबर आपकी स्क्रीन पर दिया जा रहा है इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके माध्यम से आप घर बैठे अपनी पुस्तकें प्राप्त कर सकते हैं। अब इसी के साथ मुझे भी दीजिए अनुमति। नमस्कार।